Good morning student. आज हम Alternaria फंजाई के बारे में डिस्कस करेंगे। Alternaria जो है ड्यूटेरोमाइसिटीज क्लास का मेंबर है और इसका क्लासिफिकेशन हम देखें तो इस तरह से division Mycota, sub division Eumycotina, form class Deuteromycetes, form order Moniliales, form family Dematiaceae and form genus Alternaria. Division Mycota means fungi, Eumycotina means true fungi, cell wall present. उसके बाद हम बात करते हैं form class Deuteromycetes. Form class, यहाँ सब क्लास नहीं होकर के फॉर्म क्लास जिक्र किया गया है। इसका अर्थ क्या हुआ कि ये जो है क्लास है ड्यूटेरोमाइसिटीज जो ग्रुप है, इसमें जो है परफेक्ट स्टेज अब्सेंट होती है, ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अब्सेंट होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन अब्सेंट होने की वजह से जो है इसको फॉर्म क्लास नाम दिया है ड्यूटेरोमाइसिटीज को। इम्परफेक्ट फंगस जो है, इसलिए इसको जो है इस क्लास फॉर्म इसको क्या है फंजाई इम्परफेक्टाई कहते हैं। ड्यूटेरोमाइसिटीज के अंदर जो है मैक्सिमम जो मेंबर होते हैं वो सेप्रोफाइट होते हैं या पैरासाइट होते हैं और कई तरह की डिजीज़ कोज करते हैं। कौन कौन सी डिजीज़? जैसे कि early blight, tikka disease, athlete foot, pulmonary infection. तो इस तरह से जो है ये कई तरह की डिजीज़ कोज करता है। ड्यूटेरोमाइसिटीज के अंदर जो है माइसीलियम वेल डेवलप्ड होता है, ब्रांच्ड होता है, सेपरेट होता है और जो सेप्टा होता है परफोरेटेड होता है। परफोरेटेड सेप्टा इसके अंदर सेप्टा और मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन इसके अंदर पाई जाती है। न्यूक्लियस जो है कैसा होगा, न्यूक्लियस कंडीशन इसके अंदर मल्टी न्यूक्लिएट माइसीलियम, ये इसकी जो है ड्यूटेरोमाइसिटीज की विशेषता है। और इसके अंदर जो माइसीलियम होता है वो इंटर और इंट्रा दोनों ही तरह का जो है inter as well as intra mycelium condition. तो ये जो है ड्यूटेरोमाइसिटीज फॉर्म क्लास की विशेषता है। ड्यूटेरोमाइसिटीज को फंजाई इम्परफेक्टाई फंजाई इम्परफेक्टाई ये नाम तो देते ही हैं क्योंकि इसके अंदर जो है परफेक्ट स्टेज या फिर कह सकते हैं सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। लेकिन इसके अलावा इसको एक जो है इंगोल्ड ने इसको डस्टबिन क्लास भी कहा था। डस्टबिन क्लास क्यों कहा था? क्योंकि किसी भी फंगस का अगर उसके परफेक्ट स्टेज का जब तक पता नहीं चलता है तब तक क्या है, एक बार तो उसको ड्यूटेरोमाइसिटीज ग्रुप में रख दिया जाता है और इन फ्यूचर जब उसकी परफेक्ट स्टेज मालूम होती है तो उसको जो है वहाँ से हटा करके उसकी प्रॉपर स्टेज में, प्रॉपर क्लास में, चाहे वो एस्कोमाइसिटीज की हो, चाहे बेसिडियोमाइसिटीज को हो या ओमाइसिटीज को, उसमें शिफ्ट कर दिया जाता है। तो एक बार जिसकी स्थिति का पता नहीं होता है परफेक्ट स्टेज का, उसको जो है ड्यूटेरोमाइसिटीज में रख दिया जाता है। इसी कारण जो है इंगोल्ड ने इसको कहा था कि यह एक डस्टबिन क्लास है। तो उसके बाद हम बात करते हैं फॉर्म ऑर्डर मोनिलियल्स। मोनिलियल्स की क्या विशेषता है? मोनिलियल्स जो है कि मेंबर जो है प्लांट्स के अंदर और ह्यूमन बीइंग के अंदर जो है सीरियस डिजीज़ कोज करते हैं और इसके जो है मेंबर, इसमें जो कोनिडिया होता है वो कोनिडियोफोर के ऊपर लगा रहता है। कोनिडिया जो होता है कोनिडियोफोर के ऊपर लगा रहता है और जो कोनिडियोफोर होते हैं वो फ्री लिविंग होते हैं सामान्यतः। फ्री लिविंग कोनिडियोफोर इसके अंदर जो है होते हैं सामान्यतः। लेकिन इसके अलावा कभी कभार जो है वो स्पोरोडोकिया या सिनेमा में भी जो है असेंबल रह सकते हैं। किसमें? स्पोरोडोकिया या सिनेमा। इसमें क्या होता है कि कोनिडियोफोर जो है उसकी मैक्सिमम लेंथ तक जो है एक क्लस्टर के रूप में जो है एक दूसरे के जो है क्लोज कांटेक्ट में रहते हैं और उसका जो अपर पार्ट जो है वो फ्री रहता है और वो जो है आगे चल करके कोनिडिया बनाता है। लेकिन जो है मैक्सिमम मेंबर में जो ये फ्री लिविंग कोनिडिया पाए जाते हैं। तो ये जो है मोनिलियल्स फॉर्म ऑर्डर की विशेषता होगी। उसके बाद हम बात करते हैं फॉर्म फैमिली डीमेसिएसी। डीमेसिएसी क्या खास बात है कि इसके अंदर जो माइसिलियम और कोनिडिया दोनों होते हैं वो डार्क कलर के होते हैं, डार्क कलर्ड कोनिडिया डीमेसिएसी के अंदर। और मैक्सिमम स्पीसीज जो होती है इसकी, मैक्सिमम मेंबर जो होते हैं सेप्रोफाइट होते हैं और कुछ जो है इसके अंदर फाइटोपैरासाइट या प्लांट्स के ऊपर जो है पैरासिटिक फॉर्म में पाए जाते हैं। तो ये जो है डीमेसिएसी की विशेषता हो गई। अब हम जो है Alternaria की बात करते हैं कि जो है Alternaria जेनरा है उसकी क्या खास बात है।
Alternaria जो है वो कई डिजीज़ कोज करता है। जो है ये सेप्रोफाइट फंगस भी है और फाइटोपैरासाइट भी है। प्लांट्स के अंदर डिजीज़ कोज करता है। प्लांट्स की बात करें तो अल्टरनेरिया के अलग अलग स्पीसीज अलग अलग तरह की डिजीज़ कोज करता है। जैसे Alternaria सोलेनाई, Alternaria सोलेनाई की बात करें तो ये जो है early blight disease of potato, potato में जो है अर्ली ब्लाइट या फिर कह सकते हैं अगेती अंगमारी रोग उत्पन्न करता है। Alternaria टेनुइस ये एक जेनेरा है, स्पीसीज है अल्टरनेरिया की, और ये वीट के अंदर जो है क्या वीट में जो है कौन सी डिजीज़ कॉज करता है? Tip point, black tip point, black tip या ब्लैक पॉइंट डिजीज़ कॉज करता है किसके अंदर? वीट के अंदर। इसके अलावा जो है अल्टरनेरिया में जो है Alternaria ब्रेसिकी, Alternaria ब्रेसिकी जो है क्रूसीफेरी फैमिली के अंदर लीफ स्पॉट डिजीज कॉज करता है, लीफ स्पॉट ऑफ क्रूसीफेरी। तो इस तरह से जो है अलग अलग मेंबर। इसके अलावा जो है Alternaria कुकर जो है कुकुमेराइना भी स्पीसीज होती है और वो जो कुकुरबिटेसी फैमिली जो है उसके अंदर भी डिजीज़ कॉज करता है। तो ये अलग अलग जेनेरा जो है अलग अलग प्लांट्स के अंदर डिजीज़ कॉज करता है। अब हम जो है सामान्यतः देखें कि अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता क्या है कि अगर हम इसकी लीफ को देखें तो ये जैसे ये पोटैटो लीफ है, ये लीफ, इस लीफ में जो है इस तरह से ये स्पॉट, इस तरह से ये जो है टारगेट बोर्ड स्पॉट, ये जो है या फिर कह सकते हैं कंसेंट्रिक रिंग के रूप में, इस तरह से जो है ये सिम्टम्स कोज करता है। सबसे पहले जो है, जो है प्लांट्स के जो है लोअर लीफ में होता है और लोअर लीफ के बाद में उसके बाद धीरे धीरे ऊपर के बढ़ता है, जो ऊपर की पत्तियाँ होती है उसमें जो है ये इस तरह के सिम्टम्स इसके अंदर दिखाई देते हैं। और ये जो है पूरी लीफ पर जो इस तरह से संकेंद्रीय जो स्पॉट जो संरचना हमें नज़र आ रही है, इस तरह से जो है इसके स्पॉट या फिर सिम्टम्स लक्षण नज़र आते हैं और धीरे धीरे ये फैलते रहते हैं। और इसकी वजह से क्या होता है कि इस लीफ जो है लीफ का फोटोसिंथेटिक एरिया जो है कम हो जाता है। और इसके अलावा जो अगर विगरस इन्फेक्शन की कंडीशन में क्या होता है कि इसमें जो है यहाँ से लीफ से जो है इन्फेक्शन जो है इसकी पीटीओल में चला जाता है और पीटीओल से स्टेम चला जाता है और उसके बाद बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन के कंडीशन में जो है ये जो है ट्यूबर्स में चला जाता है। ट्यूबर्स में जो फिर पल्प होती है पोटैटो की वो जो है कॉर्क में जो है कन्वर्ट हो जाती है। तो इस तरह से इसके अंदर जो है अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो में लीफ के ऊपर इस तरह से टारगेट बोर्ड सिम्टम्स हमें नज़र आते हैं और वो सिम्टम्स जो इसके फोटोसिंथेटिक रीजन को धीरे धीरे कम कर देते हैं और विगरस इन्फेक्शन की कंडीशन में ये यहाँ से होते हुए पीटीओल, स्टेम और जो है ट्यूबर तक सिम्टम्स इसके चले जाते हैं। तो इस तरह से ये अर्ली ब्लाइट ऑफ पोटैटो के सामान्य लक्षण हमें नज़र आते हैं। उसके बाद हम देखते हैं वेजिटेटिव स्ट्रक्चर। Alternaria की जो है वेजिटेटिव स्ट्रक्चर देखते हैं कि किस तरह से जो है Alternaria हमें दिखाई देते हैं। ये इसके वेजिटेटिव स्ट्रक्चर में जो Alternaria का जो माइसीलियम होता है वो माइसीलियम कैसा होगा? Septate, branched, multinucleate, septa perforated, inter as well as intra cellular. इस तरह का जो माइसीलियम इसके अंदर पाया जाता है। ये हमें सेप्टा नज़र आ रहे हैं, सेप्टा परफोरेटेड होते हैं। इसके अलावा ये ब्रांच्ड है और ये मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशन में है, बहुकेंद्रकीय अवस्था में है। और जो Alternaria का जो माइसीलियम होता है, हाइफी होती है, उसमें जो होस्टोरिया एब्सेंट होते हैं, होस्टोरिया जो है एब्सेंट होते हैं, तो उसका अंग जो है अनुपस्थित होते हैं। ये इसका जो है इसका माइसीलियम। उसके बाद जो है हम रिप्रोडक्शन देखते हैं Alternaria में कि रिप्रोडक्शन जो है इसमें किस तरह से होता है। जब रिप्रोडक्शन की बात हम करते हैं Alternaria में तो हम सबसे पहले हमारे दिमाग में ये आता है कि ये फंजाई इम्परफेक्टाई में आता है और इसके अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है टोटली एब्सेंट होता है। तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसके अंदर एब्सेंट, और जो रिप्रोडक्शन होगा है जो होता है इसके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वो किसके द्वारा होता है? एक्सोजीनस, एक्सोजीनस कोनिडिया के द्वारा। कोनिडिया के द्वारा इसके अंदर जो रिप्रोडक्शन होता है, अलैंगिक जनन होता है। और कोनिडिया का निर्माण जो है किस पर होता है? कोनिडियोफोर के ऊपर। और ये कोनिडियोफोर जो है सामान्यतः क्या होता है? अनब्रांच्ड, अनब्रांच्ड कोनिडियोफोर के ऊपर होता है। मैं एक डायग्राम जो है बना रहा हूँ।
तो कोनिडिया जो है अनब्रांच्ड कोनिडियोफोर के ऊपर लगे रहते हैं, एक्सोजीनस फॉर्म में लगे रहते हैं। और इस कोनिडियोफोर के ऊपर जो है ये कोनिडिया जो है सिंगल भी लगे रह सकते हैं या फिर एक चैन में, श्रृंखला में जो है ये लगे हुए नज़र आते हैं। और ये जो कोनिडियोफोर है वो लीफ की सरफेस जो है स्टोमेटा के द्वारा बाहर की ओर निकलते हैं। और इसकी संरचना जो है, कोनिडियोफोर की संरचना जो है इसके माइसीलियम के समान ही प्रतीत होती है। और Alternaria की कोनिडिया जो है किस तरह के होते हैं, ये एक सिंगल कोनिडिया है, तो इसकी स्ट्रक्चर हमें देखें तो ये किस तरह के हैं। कोनिडिया जो है obclavate, obovoid and muriform, dark coloured, obclavate, obovoid and muriform, प्रतिमुद्राकार, प्रति अंडाकार और स्टिका पुंजाब, इस तरह के जो है इसके अंदर कोनिडिया होते हैं और मल्टी सेलुलर। बाकी ग्रुप में जो है हम देखे थे कोनिडिया जो है यूनिसेलुलर होते हैं, लेकिन ड्यूटेरोमाइसिटीज क्लास के अंदर जो कोनिडिया पाए जा रहे हैं वो मल्टी सेलुलर बहुकोशिकीय होते हैं। और इसके अंदर जो है ये जो है मल्टी सेलुलर कोनिडिया, इसके अंदर ट्रांसवर्स और लॉन्गिट्यूडनल दोनों ही तरह के सेप्टा, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य दोनों ही तरह के पट पाए जाते हैं। और इस, इसकी वजह से क्या होता है कि ये five to ten cell condition में हमें नज़र आते हैं। अब ये कोनिडिया जो है एक चैन में बन गए, फिर आगे चल करके जो है स्टेम बनने के बाद ये फिर यहाँ से एयर डिस्पर्स होते हैं, वायु द्वारा प्रकीर्णित होते हैं और यहाँ से जो अलग होकर के और यहाँ से ये सेपरेट हो गई कोनिडिया, ये कोनिडिया यहाँ से सेपरेट हो गया और उसके बाद में जो है एक प्रॉपर सबस्ट्रेट पर गिरने के बाद ये जर्मिनेट होते हैं और ह्यूमिड एनवायरनमेंट में ये इसका जो है जर्मिनेशन बहुत ही क्विक होता है, जो है जल्दी होता है। और उसके बाद किसी होस्ट पर गिरने के बाद इसमें जितनी सेल्स होती है, जितने सेप्टा बनने के बाद जो सेल्स बनी है, उस सेल से, हर एक सेल से एक जर्म ट्यूब निकलती है और वो फिर जो है होस्ट के स्टोमेटा के थ्रू जो है इंटरसेलुलर स्पेस में एंटर होती है और वहाँ से जो है ये होस्ट में अच्छी तरह से एस्टेब्लिश हो जाती है। इंटरसेलुलर एस्टेब्लिश होने के बाद में इंट्रासेलुलर फॉर्म में भी जो है इसके अंदर होस्ट के अंदर माइसीलियम बनाती है। तो इस तरह से जो है Alternaria के अंदर कोनिडिया के द्वारा अलैंगिक जनन या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कंप्लीट होता है। Thank you.